असलाम लेकुम फ्रेंड्स कैसे हैं सारे ठीक ठांके अल्ला के शुकर और करम से मैं बिल्कुल ठीक हूँ और उमीद करती हूँ कि अभी सब खेर घर यह से होंगे तो मैं आज आपको वाइटनिंग ब्यूटी क्रीम बनाना सिखाऊंगी जो के लगाने से आपके मुँखे स्याई या दाग धबे बिल्कुल साफ हो जाएंगे और एक दम से रंग साफ हो जाएगा और जिनके रंग बहुत ज्यादा गहरे मतलब स्या रंग है वो भी लगाएं तो इससे पहले मेरे चैनल को कर ले लाइक और सब्सक्राइब करें मेरी वीडियो को करें शेयर जितना हो सकता है तो मेरे साथ इसी तरह बना रहे हैं ताके मैं आपके लिए इसी तरह की और भी वीडियो लेकर आती रहूं तो वीडियो को करते हैं यहीं से स्टार्ट सबसे पहले आपको चाहिए फैरन लफली छोटी फैरन लफली की एक ट्यूब ले लें ये मैंने ये वाली ली है तो इतनी कॉसली भी नहीं है रिजेनेबल है तू ट्वंटी की और कंसेशन के साथ ये शायद टू हंड़र्ड की मिली है और उसके बाद आपके पास एक सीरम होना चाहिए वाइटनिंग सीरम ये मैंने बायोकोस का लिया है बायोकोस का बहुत अच्छा रिजल्ट है इसलिए ये सीरम ले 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 फिर जो है ये विटमन के कैपसूल वाइटनिंग के ये हमने इस क्रीम में सिर्फ चार डालने है ज्यादा नहीं डालने ये बेड़नोवेट और क्रीम लेनी है मरहम नहीं लेनी क्रीम लेनी है ये आदी हमने डालनी है उसके बाद ये golden pearl original वाली लेनी है ये देखें इसकी packing और ये cream पड़ी हुई है इसकी और ये जो है उपर से packing इसकी इस तरह की होती है आरची की तो ये लेनी है एक आपने और बस इन सब cream को आपने mix कर लेना है सारी को एक जगा यानी एक बाउल में लेके न वो भी मैं आपको बताती हूँ मैं पहले निकाल लेती हूँ सारी cream में फिर उटको mix करते हैं ये सारी जो है इनको सारों को हमने एक प्याले में निकाल लेना है क्रीमों को तो वो मैं mix करती हूँ फिर मिलती हूँ आपके साथ तो फाइनली फ्रेंड्स ये मेरी cream mix हो चुकी है और मैंने इसको अच्छी तरह से अब यानी निकाल लिया है अब इसको हमने अच्छी तरह से mix कर लेना है और बस ये ready हो चुकी है और इसके लगाने का तरीका ये है के रात को अच्छे से beauty soap से अपना मूद साफ करें अच्छी तरह और उसके बाद जो है क्रीम लेके रात को लगा लें और सुबा जो है साफ पानी से मूद हो लें और बस ये रात के टाइमी ही लगानी है और दिन में नहीं लगानी है क्रीम तो ये नाइट क्रीम है और आपको इसका रिजल्ट 100% मिलेगा तो मेरी अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज मेरी वीडियो को करें लाइक शेर और सब्सक्राइब अलाहाफीज